दोस्तों, आज की वीडियो में हम ITI first year electrician theory व्यवसायिक सुरक्षा एवं स्वास्थ्य के आईएमपी क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इससे पहले भी हमने एक वीडियो बनाया है, इसका पार्ट वन है। दोस्तों, उसमें हमने 20 क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस किया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमारा इक्कीसवां क्वेश्चन है, सूचनात्मक चिन्ह के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो आप यहाँ पर चार ऑप्शन देख सकते हैं दोस्तों, ए, बी, सी और डी। दोस्तों, आपको यहाँ पर सही ऑप्शन बताना है। तो चलिए दोस्तों, मैं इसका सही आंसर बता देता हूँ। तो इसका सही आंसर है इसकी पृष्ठभूमि हरी होती है। दोस्तों, हमारा ये सी नंबर का ऑप्शन सही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न चिन्हों का उचित मिलान कीजिए। दोस्तों, हमें यहाँ पर चार ऑप्शन मिल जाते हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों, हमें इन्हें सही क्रम में लगाना है। तो पहला है दोस्तों पदयात्री, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारे तीसरे में है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दूसरा है दोस्तों स्मोकिंग का, तो आप यहाँ पर धूम्रपान देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारा पहले नंबर पे है। और तीसरा है दोस्तों यहाँ पर प्राथमिक उपचार का, आप यहाँ पर देख सकते हैं, और ये हमारा चौथे में है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जल से आग ना बुझाएं, ये हमारा डी नंबर का है दोस्तों, और ये हमें दूसरे नंबर पे मिल जाता है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों हमारा बी नंबर का, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा बी नंबर का ऑप्शन सही होगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा चिन्ह 415 वोल्ट का खतरा को प्रदर्शित करता है? तो पहला है दोस्तों निषेध चिन्ह, दूसरा है दोस्तों सूचना चिन्ह, तीसरा है दोस्तों चेतावनी चिन्ह और चौथा है दोस्तों अनिवार्य चिन्ह। तो इसका सही आंसर है दोस्तों चेतावनी चिन्ह, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सी नंबर का ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहला कथन है दोस्तों चेतावनी चिन्हों में हरी पृष्ठभूमि प्रयुक्त की जाती है। दूसरा कथन है दोस्तों निषेधात्मक चिन्हों में सफ़ेद पृष्ठभूमि प्रयुक्त की जाती है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कथन नंबर बी, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये सही होगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सुरक्षा चिन्ह दर्शाता है कि अमुक चीज़ को अवश्य किया जाना चाहिए? दोस्तों कौन सा सुरक्षा चिन्ह दर्शाता है कि हमें ये करना ही चाहिए? तो पहला ऑप्शन है दोस्तों निषेध चिन्ह, दूसरा है दोस्तों अनिवार्य चिन्ह, तीसरा है चेतावनी और चौथा है सूचना चिन्ह। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों अनिवार्य चिन्ह। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा बी नंबर का ऑप्शन सही होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहर से खतरे के लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं दोस्तों, पहला option, option number B, option number C और ऑप्शन नंबर डी। इन चारों में आपको बताना है दोस्तों कि इनमें कौन सा चिन्ह जो है वो जहर के खतरे को प्रदर्शित करता है। दोस्तों इसका सही आंसर होगा बी, आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा बी नंबर का ऑप्शन सही होगा। चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा चित्र विकिरण के खतरे को दर्शाता है? आप यहाँ पर चार ऑप्शन देख सकते हैं, ए, बी, सी और ये डी। तो दोस्तों विकिरण के खतरे को प्रदर्शित कौन सा चिन्ह करता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा डी। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा डी नंबर का ऑप्शन सही होगा। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न आकृति में किस प्रकार का सुरक्षा चिन्ह दर्शाया गया है? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारे पास यहाँ चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है निषेधात्मक चिन्ह, दूसरा है निवार चिन्ह, तीसरा है दोस्तों चेतावनी चिन्ह और चौथा है दोस्तों सूचनात्मक चिन्ह। तो इसका सही आंसर है दोस्तों चेतावनी चिन्ह। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सी नंबर का ऑप्शन सही होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ऐसा कौन सा महत्वपूर्ण तत्व है जिसकी उपस्थिति से आग लगने की क्रिया जारी रहती है? तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन मिल जाते हैं दोस्तों, ऊष्मा, ऑक्सीजन, ईंधन और ये सभी। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ये सभी, क्योंकि दोस्तों ऊष्मा, ऑक्सीजन, ईंधन इन तीनों की उपस्थिति में आग लगने की क्रिया जारी रहती है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ये सभी। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत तारों में लगी आग को बुझाने के लिए प्रयोग किया जाने वाला अग्निशामक यंत्र है। तो आपको यहाँ पर चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है दोस्तों जलयुक्त यंत्र, दूसरा है झाग पैदा करने वाला यंत्र, तीसरा कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त यंत्र और चौथा है दोस्तों जल की फुहार। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड युक्त यंत्र। आप यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन देख सकते हैं, सी नंबर का ऑप्शन हमारा सही होगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैद्युतिक कार्यशालाओं में आग बुझाने वाले यंत्र हेतु। तो पहला है दोस्तों आग बुझाने वाले यंत्र उपलब्ध रहने चाहिए, दूसरा रेत से भरी बाल्टियाँ उपलब्ध होनी चाहिए, तीसरा है दोस्तों जल की व्यवस्था हेतु जल से भरी ओवरहेड टंकी होनी चाहिए और चौथा है दोस्तों उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों उपरोक्त सभी। दोस्तों आप क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिए, वैद्युतिक कार्यशालाओं में आग बुझाने वाले यंत्र हेतु प्रयुक्त होने चाहिए, मतलब दोस्तों कार्यशाला में आग बुझाने के लिए क्या-क्या व्यवस्था होनी चाहिए। तो पहला है दोस्तों आग बुझाने वाले यंत्र उपलब्ध रहने चाहिए, ये भी सही है। दूसरा है दोस्तों रेत से भरी बाल्टियां उपलब्ध होनी चाहिए, बिल्कुल सही दोस्तों। और तीसरा है दोस्तों यहाँ पर जल की व्यवस्था हेतु जल से भरी ओवरहेड टंकी होनी चाहिए, ये भी सही है दोस्तों। दोस्तों ये तीनों चीज़ हमारे पास उपलब्ध होनी चाहिए, तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों उपरोक्त सभी। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत उपकरणों और ऐसे आग वाले प्रतिष्ठानों में किस प्रकार के आग बुझाने वाले यंत्रों का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है दोस्तों फोम प्रकार के, दूसरा है हेलोन प्रकार के, तीसरा है दोस्तों गैस कार्ट्रिज जलयुक्त प्रकार के और चौथा है दोस्तों दाब से भरे जल प्रकार के। तो इसका सही आंसर है दोस्तों हेलोन प्रकार के। आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों हमारा बी नंबर का ऑप्शन जो है वो सही है।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सीटीसी आग बुझाने वाले यंत्र में कौन सा द्रव वायुदाब के साथ भरा होता है? तो यहाँ पर पहला है दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड, दूसरा है दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड और तीसरा है दोस्तों ब्रोमोफ्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन और चौथा है दोस्तों ए और सी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों ए और सी दोनों। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा डी नंबर का ऑप्शन जो है वो सही है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पेट्रोल से लगी आग को बुझाने के लिए खालिस्तान का प्रयोग किया जाता है। पहला है दोस्तों फोम प्ररूपी अग्निशामक यंत्र, दूसरा है दोस्तों रेत की बाल्टी, तीसरा है पानी की बाल्टी और चौथा है दोस्तों शुष्क पाउडर युक्त अग्निशामक यंत्र। तो यहाँ पर दोस्तों इसका सही आंसर होगा फोम प्ररूपी अग्निशामक यंत्र। दोस्तों हमारा ए नंबर का ऑप्शन सही होगा। चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में प्रदर्शित वर्ग डी अग्नि के लिए सबसे उत्तम अग्नि बुझाने वाला यंत्र कौन सा है? तो हमारा पहला ऑप्शन है दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड सीटीसी अग्निशामक। दोस्तों ये कार्बन टेट्राक्लोराइड का शॉर्ट फॉर्म है सीटीसी। दोस्तों दूसरा है झाग युक्त अग्निशामक यंत्र, तीसरा है दोस्तों जल से भरा अग्निशामक यंत्र और चौथा है दोस्तों गैस कारतूस हेलोन अग्निशामक। तो इसका सही आंसर है दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड हमारा सही आंसर है दोस्तों, यानी कि सीटीसी हमारा सही आंसर है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों हमारा सही है। चलिए दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार का अग्निशामक यंत्र विद्युत आधारित अग्नि के लिए प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है दोस्तों हेलोन अग्निशामक यंत्र, दूसरा है दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड यानी सीटीसी, और तीसरा है दोस्तों फोम अग्निशामक यंत्र और चौथा है दोस्तों डाई पाउडर अग्निशामक यंत्र। तो इसका सही आंसर है दोस्तों फोम अग्निशामक यंत्र, हमारा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों सही होगा। तो आप यहाँ पर एक बार क्वेश्चन और पढ़ लीजिए दोस्तों। यहाँ पर यहाँ पर विद्युत आधारित अग्निशामक के लिए प्रयोग नहीं करना चाहिए बोला गया है दोस्तों। तो यहाँ पर फोम अग्निशामक यंत्र का उपयोग हमें नहीं करना चाहिए जब विद्युत से आग लगी हो। चलिए दोस्तों अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य रूप से विद्युत से लगी आग को बुझाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पहला है दोस्तों पानी का, दूसरा है तेल का, तीसरा है दोस्तों रेत का और चौथा है दोस्तों इनमें से कोई नहीं। दोस्तों यहाँ पर विद्युत से लगी आग की बात की गई है तो यहाँ पर हम पानी का उपयोग तो बिल्कुल नहीं करेंगे और दोस्तों यहाँ पर तेल का उपयोग भी हम नहीं करेंगे। बचा दोस्तों रेत का, तो रेत का उपयोग हम कर सकते हैं दोस्तों। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा। दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी सी एल फोर का पूरा नाम क्या है? आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। तो पहला ऑप्शन है दोस्तों कार्बन ट्राइक्लोराइड, दूसरा है दोस्तों कार्बन डाइक्लोराइड, तीसरा है दोस्तों कार्बन टेट्राक्लोराइड और चौथा है दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर फोर है, मतलब कि दोस्तों यहाँ पर टेट्रा होगा। दोस्तों हमने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में इसे बहुत अच्छे से पढ़ा है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सभी श्रेणी प्रकार की आग बुझाने के लिए निम्न में से किस आग बुझाने वाले यंत्र का प्रयोग किया जाता है? पहला है दोस्तों सीटीसी अग्निशामक यंत्र, दूसरा है दोस्तों सीओ टू अग्निशामक यंत्र, तीसरा है दोस्तों शुष्क पाउडर अग्निशामक यंत्र और चौथा है दोस्तों उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है दोस्तों सीटीसी अग्निशामक यंत्र। आप यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन दे सकते हैं दोस्तों, ये हमारा सही है। दोस्तों सीटीसी का उपयोग सभी प्रकार की आग बुझाने के लिए किया जाता है, चाहे दोस्तों वो श्रेणी ए की हो, चाहे बी की हो, चाहे सी की हो और चाहे वो डी की हो। ए, बी, सी और डी की आग बुझाने के लिए हम सीटीसी अग्निशामक यंत्र का उपयोग करते हैं। दोस्तों हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है दोस्तों, श्रेणी ए अग्नि को शीतल जल की बौछार द्वारा बुझाया जाता है। दूसरा कथन है दोस्तों, श्रेणी बी की अग्नि जल की बौछार से नहीं बुझती। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, कथन फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाता है दोस्तों। दोस्तों मैं पर डे नई नई वीडियो लाता हूँ, पर डे ट्वेंटी क्वेश्चन लाता हूँ दोस्तों। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट। दोस्तों मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया है जो इसका पार्ट वन है। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप उसे भी एक बार देखें और कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।